हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का मेरे channel civil engineering chapter wise में। आज की वीडियो है प्लम्बिंग सर्विस लेक्चर फोर्टीन्थ और ये है हमारा चैप्टर Heating System। इसमें हम Heating System के बारे में डिस्कस करेंगे। आइए देखते हैं हम इसमें क्या-क्या टॉपिक कवर करेंगे। तो इसमें फर्स्ट हम कवर करेंगे heat transfer, water heater, geyser, domestic hot water supply system, central heating and solar water heater. इन सभी टॉपिक को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। ओके, अगर आपने अभी तक मेरे channel civil engineering chapterwise को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और साथ ही साथ आप बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप स्टडी ग्रुप में शेयर कीजिए ताकि सभी इस वीडियो का बेनिफिट ले सकें। ओके, आज ये स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट हमारा आता है heat transfer. Heat transfer क्या होता है? एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे हीट के जाने को heat transfer बोलते हैं और ये जनरली होता है जहाँ पे हाई टेम्परेचर होता है और एक पॉइंट पे लो टेम्परेचर होता है। तो हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ हीट का जो जाना होता है, transfer होना होता है, उसको बोलते हैं heat transfer. ओके, इसमें उसको कुछ मीडियम की भी ज़रूरत हो सकती है या फिर ये विदाउट मीडियम भी transfer हो सकता है। एक एक करके हम इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह पे जाने को heat transfer बोलते हैं। जब टेम्परेचर डिफरेंस, जैसा अभी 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 हमने बताया, टेम्परेचर में डिफरेंस हो, यानी कि एक जगह पे ज़्यादा टेम्परेचर हो और दूसरी जगह पे कम टेम्परेचर हो, तो हाई टेम्परेचर पॉइंट से लो टेम्परेचर पॉइंट की तरफ हीट का transfer होना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, जब तक होता है जब तक दोनों पॉइंट थर्मली इक्विलिब्रियम नहीं होती, उसी पॉइंट को बोलते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम, और उस पॉइंट पे हीट का transfer रुक जाता है। ठीक है, उस पॉइंट पे हीट का transfer स्टॉप हो जाता है। ठीक है, ये जनरली होता कब है? जब हायर टू लोअर टेम्परेचर किसी कॉन्टैक्ट में आ जाते हैं। ठीक है, अब तीन टाइप से हीट का transfer होता है। तो उसमें फर्स्ट हमारा कंडक्शन जो कि सॉलिड्स में होता है, फिर आता है कन्वेक्शन जो कि फ्लूइड्स और गैसेस में भी होता है ये, और लास्ट आता है radiation through anything heat allows to part pass it. ठीक है, रेडिएशन, ये तीन है हमारे, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन। इन सभी को हम एक एक करके अभी डिस्कस करते हैं। फर्स्ट आता है हमारा कंडक्शन इन सॉलिड। सॉलिड में जैसे कि मेटल होता है, तो मेटल की प्रॉपर्टी क्या होती है, अगर एक पॉइंट, या जैसे ये हमारी मेटल की एक रोड है, इस पे हम इस तरफ इस एंड पे इसको गर्म कर रहे हैं, इसको हीट की एनर्जी सप्लाई की जा रही है, तो ये इसको इस तरफ डायरेक्शन में मूव कर देता है। क्यों करता है? क्योंकि इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं एलिमेंट, ये जो हमारी मेटल सीट है, मेटल रोड है, इस मेटल में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं मेटल के, वो हीट एनर्जी से एनर्जाइज हो जाते हैं, उसमें एनर्जी आ जाती है और वो कोलाइड करते हैं दूसरे दूसरे मॉलिक्यूल के साथ और अपनी एनर्जी उस मॉलिक्यूल को ट्रांसफ़र कर देते हैं, ठीक है। वैसे ही जब सेकंड मॉलिक्यूल एनर्जाइज हो जाते हैं, उसमें एनर्जी आ जाती है हीट की, तो वो दूसरे मॉलिक्यूल को अपनी हीट को ट्रांसफ़र करते हैं। तो ऐसे ऐसे करके ये हीट का ट्रांसफ़र होना स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्मोमीटर में यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा है, फिर यहाँ पे कम टेम्परेचर, फिर और ज़्यादा कम होता चल जाएगा, ठीक है। ये तब तक चलेगा जब तक ये थर्मल इक्विलिब्रियम नहीं हो जाता, ठीक है। ये होता है हमारा कंडक्शन इन सॉलिड, ये सॉलिड में होता है कंडक्शन इन सॉलिड। जब दो ऑब्जेक्ट्स होते हैं और उनमें टेम्परेचर डिफरेंस होता है और वो किसी कॉन्टैक्ट में होते हैं by a medium of solid metal, ठीक है। वुडन का केस या फिर प्लास्टिक का केस इसमें नहीं आता क्योंकि वो थर्मली इंसुलेटर होते हैं, ठीक है, वो बैड कंडक्टर होते हैं, हीट के बैड कंडक्टर होते हैं। Movement of heat through a substance by collision of molecules, molecule का इसमें कोलिजन होता है, आपस में टकराते हैं और अपनी एनर्जी को ये एक दूसरे के साथ शेयर कर लेते हैं, ठीक है। तो ये होता है कोलिजन ऑफ मॉलिक्यूल, ठीक है। फिर इसमें क्या होता है, जब तक होता है जब तक थर्मली इक्विलिब्रियम ये अचीव नहीं कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट इसमें क्या था, मेटल्स जो होते हैं धातु, वे काफ़ी अच्छे होते हैं कंडक्टर ऑफ हीट एनर्जी, काफ़ी अच्छे कंडक्टर होते हैं हीट एनर्जी के। लकड़ी, प्लास्टिक हमारे अच्छे कंडक्टर नहीं होते और इनको बोलते हैं इंसुलेटर, ठीक है। इसी वजह से जो हमारा पैन होता है, फ्राइंग पैन या जो हमारे किचन में अप्लाइंसेस होते हैं, तो उसका हैंडल जो होता है वो हार्ड वुड का या फिर स्ट्रॉन्ग प्लास्टिक का होता है, ताकि हम जो हीट एनर्जी है हमारे हाथ को जला नहीं पाए, ठीक है। तो इसलिए ये होता है हैंडल हमारा हार्ड प्लास्टिक का बना हुआ होता है। ये था हमारा कंडक्शन। अब आता है कन्वेक्शन। कन्वेक्शन क्या होता है, ये देखिए, जैसे एक ये पैन है, इसमें वाटर को बॉईल किया जा रहा है और हीट एनर्जी हम इसके बेस से इसको सप्लाई कर रहे हैं। बट अब क्या देखते हैं, कुछ टाइम बाद हमारा पूरा का पूरा पानी है वो गर्म हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? इसमें ये होता है हमारा एक साइकिल क्रिएट होता है, इसे बोलते हैं convection cycle, convection current, convection current भी बोलते हैं, कन्वेक्शन साइकिल भी बोलते हैं। ये गर्म पानी को जो कि हीट एनर्जी नीचे से बॉटम से इसको सप्लाई की जा रही है, वो पानी गर्म हो जाता है और गर्म पानी ऊपर की तरफ ठंडे एरिया में जाने की कोशिश करता है और ठंडा पानी गर्म होने की कोशिश करता है। तो ऐसे ये साइकिल क्रिएट होता है और ठंडा पानी एक दूसरे के साथ इंटरचेंज होके पूरा का पूरा पानी जब तक थर्मल इक्विलिब्रियम नहीं हो जाता वो पूरा पूरा पानी हमारा गर्म हो जाता है। ठीक है, तो ये था हमारा कन्वेक्शन। आप देख सकते हैं कूलर वाटर डिसेंड्स, ठंडा पानी नीचे की तरफ जा रहा है और वार्मर वाटर राइजेस, गर्म पानी ऊपर की तरफ जा रहा है। तो ये बोलते हैं कन्वेक्शन। ये गैसेस में भी होता है और लिक्विड्स में भी होता है। Convection heat transfer in liquid and gases, gases में भी होता है और लिक्विड में भी होता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या था, when warmer area of liquid और gases rises to cooler area in the liquid और गैस। सेकंड पॉइंट था हमारा, गर्म जो हमारा पॉइंट होगा वो राइज करेगा ठंडे पॉइंट पे जाने की और ठंडा जो पॉइंट होगा पानी का या गैस का वो गर्म होने की कोशिश करता है। ठीक है, तो इसलिए एक साइकिल क्रिएट होता है और वो कन्वेक्शन साइकिल या कन्वेक्शन करंट उसको हम बोलते हैं। ठीक है, इसी को मैकेनिकल डिस्प्लेसमेंट भी बोलते हैं हीट पार्टिकल्स का। हीटिंग पार्टिकल मैकेनिकल डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं क्योंकि इसमें जो पार्टिकल है वो अपनी पोजीशन एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र करता है। जबकि कंडक्शन में हमारा क्या था, वो जो पार्टिकल है मूव नहीं करता और सेकंड पार्टिकल को अपनी एनर्जी ट्रांसफ़र कर देता था कोलाइड करके। ठीक है, इसमें पार्टिकल ही मूव हो जाता है और ये मूवमेंट होता है मैकेनिकल डिस्प्लेसमेंट कहलाता है। ठीक है, व्हेनेवर लिक्विड और gases is presented in a region having some temperature difference in convection cycle is setup. जब भी, भी टेम्परेचर डिफरेंस होता है तो कन्वेक्शन साइकिल सेटअप हो जाता है और वो अप और साइकिल इसको पूरे जो सिस्टम होता है गैस का या लिक्विड का उसको वार्म अप कर देता है। ठीक है, अब नेक्स्ट आता है हमारा थर्मल रेडिएशन। थर्मल रेडिएशन क्या होता है, ये देखिए जैसे आग यहाँ पे जली हुई है और हम उसकी तपिश को दूर से ही महसूस कर लेते हैं। ठीक है, ये होती है जो हीट का ट्रांसफ़र हो रहा है, ये होता है रेडिएशन के थ्रू। ठीक है, इसमें ना तो कोई सॉलिड मेटल कनेक्टेड है हमारे हाथ से और आग के बीच में, ना ही यहाँ पे कोई ये क्या नाम है लिक्विड है या गैस है। ये डायरेक्ट अगर जैसे सन का भी अब केस लेते हैं तो सन काफ़ी दूर है और वहाँ से भी धरती पे हमारी जो सन रेज आती हैं, सन की गर्मी आती है, वो आ जाती है, वो होती है रेडिएशन के थ्रू। ठीक है, थर्मल रेडिएशन।
कंडक्शन में और कन्वेक्शन में किसी न किसी मैटर की या मीडियम की ज़रूरत होती है, बट इसमें कोई भी ज़रूरत नहीं होती। ठीक है, जैसा कि हम सन की बात करें तो उसकी गर्मी हमारे तक आ जाती है विदाउट हम उसको छुए, हमारे पास उसकी आ जाती है। In fact heat is transmitted through empty space by thermal radiation. अगर कोई स्पेस खाली है तो वहाँ पर भी थर्मल रेडिएशन के थ्रू हमारे पास हीट आ जाती है। ठीक है, thermal radiation, no mass is exchange and no medium is required. इसमें कोई भी मास का एक्सचेंज नहीं होता और किसी भी मीडियम की ज़रूरत इसमें नहीं होती। ठीक है, thermal radiation is the energy emitted in the form of radiation by a body on account of its temperature. जो भी हीटेड टेम्परेचर बॉडी है उससे ये रेडिएशन निकलती है और ट्रांसफ़र होती है दूसरी तरफ। फॉर एग्जांपल, जैसा कि अभी हमने सन का लिया है, सूरज की गर्मी धरती तक आती है थ्रू रेडिएशन। ठीक है, तो ये था हमारा रेडिएशन। अब आता है water heater. Water heater क्या होता है? जो पानी गर्म करने के लिए काम में आते हैं। ठीक है, जैसे बाथरूम में, किचन में, क्लीनिंग पर्पज़ के लिए, इन सभी में जब हॉट वाटर की ज़रूरत होती है तो वहाँ पे हमें पानी को गर्म करना होता है। पानी को गर्म कहाँ कहाँ पे किया जाता है? जैसे हॉस्पिटल्स में, घरों में, होटल्स में और इंडस्ट्रियल एरिया है वहाँ पर इनको सभी की ज़रूरत होती है गर्म पानी की, तो वहाँ पे पानी गर्म किया जाता है। और इसको गर्म कैसे किया जाता है? या तो इलेक्ट्रिसिटी से, या फिर गैस का यूज़ करके, या फिर किसी ऑयल का, या फिर सॉलिड फ्यूल्स का, इन सभी का यूज़ करके हम पानी को गर्म करते हैं। ठीक है, घरों में जो पाइप का नेटवर्क होता है वो कोल्ड होता है और उसको पानी को जब ज़रूरत होती है तो गर्म करना पड़ता है वॉशिंग मशीन के लिए या फिर हॉट वाटर ड्रिंकिंग या water heater are required. उन सभी चीज़ों के लिए हमें पानी की जो गर्म करना है water heater की ज़रूरत होती है। वाटर हीटर्स क्या होते हैं और उनका क्या-क्या यूज़ होता है तो आप ये देख चुके हैं। पानी को गर्म करना ही हमारा होता है। अब टाइप क्या-क्या होते हैं water heater के टाइप्स, उसको हम डिस्कस करते हैं। ओके, टाइप्स इसमें जनरली दो टाइप के होते हैं water heater. एक तो होता है स्टोरेज water heater, जिसमें पानी कुछ टाइम के लिए स्टोर होता है, फिर वो गर्म होता है और जब उसकी ज़रूरत होती है हम उसको वहाँ से विड्रॉ कर लेते हैं। और दूसरा होता है इंस्टेंट water heater, जिसमें हम पानी की ज़रूरत होती है उसको ऑन करते हैं और तुरंत वो पानी गर्म कर देता है और जितना हमें पानी की ज़रूरत होती है हम उससे पानी ले लेते हैं। तो दो टाइप का होता है, एक तो टैंकलेस और एक स्टोरेज टैंक। ठीक है, स्टोरेज टैंक जिसमें पानी कुछ टाइम के लिए हम स्टोर करते हैं और विदाउट टैंक जो होता है उसमें पानी बिल्कुल भी हम स्टोर नहीं करते, उसको बोलते हैं इंस्टेंट water heater. ठीक है, अब देखते हैं storage type water heater. Storage type water heater क्या होता है? ये कहाँ पे होते हैं? जनरली किचन में होते हैं, बाथरूम में होते हैं। और जब length of pipe line is less, pipe line की जो हम स्टोरेज water heater का हम यूज़ करते हैं किचन और बाथरूम में, क्यों करते हैं वहाँ पे? उसी को ही हम वहाँ पे इंस्टॉल भी करते हैं, और ताकि हमारा जो पाइपलाइन का जो एक्सपेंस होता है वो काफ़ी खर्चा कम हो, ठीक है। अगर हम कहीं और इसको इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ से इसको बाथरूम में या किचन में पाइप गर्म पानी को लाने के लिए हमें जो पाइप कनेक्शन वहाँ पे करने होंगे तो वो बढ़ जाता है, इसीलिए हम बाथरूम या किचन में ही इसका इंस्टॉलमेंट भी कर देते हैं, इंस्टॉलेशन भी कर देते हैं, ठीक है। इसकी जो सिलेंड्रिकल शेप होती है या फिर ओब्लोंग टाइप की इसकी शेप होती है। हाइट और विड्थ की रेशो इसकी टू रेशो वन होती है जनरली। ये बना किस चीज़ का होता है? Tin, copper, galvanized steel generally हम यूज़ करते हैं इसको बनाने के लिए। और vessel is provided with cold water, feed water and non return valve, pressure relief valve, vent pipe etcetera. जो इसमें अपरेटेंसेस यूज होते हैं, कोल्ड वाटर फीड यानी कि जिस तरफ से पानी, ठंडा पानी इसके अंदर जाता है। फिर नॉन रिटर्न वाल, वो नॉन रिटर्न वाल हमारी क्या होती है? चेक वाल। चेक वाल पानी को वापस आने से रोकती है, ठीक है। वो एंट्री तो उसकी अलाउ करती है बट वापस उसकी रिटर्न अलाउ नहीं करती, तो चेक वाल लगाते हैं। फिर प्रेशर रिलीफ वाल वहाँ पे होती है, फिर वेंट पाइप, ये सारे उसमें अपरेटेंसेस होते हैं, इसका हम यूज़ करते हैं स्टोरेज टाइप water heater में, ठीक है। फिर आता है इसका type electrical storage water heater. Electrical type का है जो कि प्रेशर टाइप है, ठीक है। इसमें क्या होता है, a storage water heater consist of a thermally insulated vessel, one or more electric heating elements, thermostat and pipe connection. इसके अंदर एक वेसल होती है, इलेक्ट्रिकल हीटिंग एलिमेंट होता है जिससे पानी गर्म होता है, फिर थर्मोस्टेट होता है। थर्मोस्टेट का काम क्या होता है, ये कंट्रोल करता है हीट का, जितना पानी गर्म हो तो उतना ही ये इसको मेंटेन करता है, और पानी गर्म होने के बाद ये ऑटोमेटिकली इसको स्विच ऑफ भी कर देता है, ठीक है। ये यूज़ कहाँ पे होते हैं, जब पानी की क्वांटिटी हमें ज़्यादा चाहिए होती है कम टाइम में, ठीक है, शॉर्ट ड्यूरेशन में ज़्यादा पानी चाहिए होता है। जैसे कि इसकी रेंज होती है 25 लीटर टू 140 लीटर्स कैपेसिटी, ठीक है। इतने पानी की जब ज़रूरत होती है यानी कि ह्यूज क्वांटिटी है, तो हम स्टोरेज टाइप water heater का यूज़ करते हैं। ये देखिए आप स्टोरेज टाइप water heater, ये है इनलेट, आप देख सकते हैं इनलेट है, ये है इसका आउटलेट, यहाँ से आउटलेट होगा, एक तरफ से इनलेट पानी अंदर जाएगा, फिर ये हीटिंग एलिमेंट है, इसका हीटिंग एलिमेंट है, इसमें इसकी वाल्स वगैरह लगी हुई है, ठीक है। ये इसकी आउटर कवरिंग है जो कि इंसुलेटेड है, ये बनी होती है हमारी रबड़, ये glass woollen insulation, glass wool, ठीक है, ग्लास वूल इंसुलेशन की ये बनी होती है और बाहर से बिल्कुल इंसुलेटेड होती है। इसके अंदर पानी इकट्ठा होता है और पानी गर्म होता है, ठीक है। ये इसके दीवार में लगाने के लिए जो ब्रैकेट्स हैं वो है, पानी गर्म होके फिर आउटलेट से ये पानी बाहर आ जाता है और इसको हम यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा स्टोरेज टाइप Water Heater. इसके अंदर थर्मोस्टेट भी है, ये देखिए थर्मोस्टेट है, ये टेम्परेचर को कंट्रोल करता है। Green indicator lamp, green indicator lamp, इसके अंदर इंडिकेटर भी होते हैं, ग्रीन इंडिकेटर और रेड इंडिकेटर, यानी कि पानी गर्म हो जाता है तो रेड, पानी गर्म नहीं हुआ तो ग्रीन इंडिकेटर। ये टाइप के इसमें लैंप, ये क्या नाम है, इंडिकेटर भी होते हैं, ठीक है। They consist of a copper और steel cylinder made up of withstand high pressure. इसके अंदर कॉपर और स्टील का सिलेंडर होता है जो कि हाई प्रेशर को भी बियर कर सकता है, ठीक है। उसके अंदर दो पाइप होते हैं पंद्रह पंद्रह एम एम की, जो कि ठंडे पानी को अंदर ले जाते हैं और गर्म पानी को बाहर लेके आते हैं, ठीक है। Entire unit is insulated by efficient insulating material such as glass wool, magnesia compound etcetera, ठीक है। इंसुलेटिंग मटेरियल से कवर होता है ताकि बाहर इसकी गर्मी ना आए, ठीक है। सिलेंडर को अच्छे से पेंट किया जाता है और उस पर लेबल किया जाता है जिस कंपनी के थ्रू उसको बनाया जाता है। उसके अंदर फिर थर्मोस्टेट होते हैं जो कि टेम्परेचर कंट्रोल का काम करते हैं, ठीक है। तो ये थी इसकी working and construction of storage type Water Heater. अब आता है Geyser. Geyser क्या होता है? हमारा इंस्टेंट Water Heater होता है। ये तुरंत पानी को गर्म कर देता है और उसको सप्लाई करता है। इसमें भी यही होता है, एक तरफ से इनलेट होती है, एक तरफ से आउटलेट होती है और इसका ये हीटिंग एलिमेंट है, ये इसको पानी को गर्म करता है। ये इसका टैंक है, कॉपर का टैंक, और इसके ऊपर ये जो इंसुलेटिंग मटेरियल से कवर होता है, ठीक है। ये इसका इलेक्ट्रिक कनेक्शन है। फिर इसमें थर्मोस्टेट भी होता है जो है अभी मैंने बताया टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए। ये सारी चीज़ इसमें लगी होती है। इसमें भी इंडिकेटर्स होते हैं, रेड और ग्रीन कलर का। पानी गर्म हो जाए तो रेड और ठंडा हो जाता है तो ग्रीन। टैंक ब्रैकेट, ये ब्रैकेट है टैंक को दीवार में अटैच करने के लिए। तो ये थे हमारे Geyser के जो इंस्टेंट Water Heater होता है उसका डायग्राम। ठीक है, अब Geyser डेफिनेशन, जब पानी की क्वांटिटी कम हो और गर्म पानी जर-, जल्दी ज़रूरत हो तो तब हम इसका यूज़ करते हैं। जल्दी से ये पानी को गर्म कर देता है और उसको पास कर देता है। इसके अंदर इलेक्ट्रिक लोड वो ज़्यादा होता है, स्टोरेज टाइप Water Heater से काफ़ी ज़्यादा होता है। ठीक है, इसका यूज़ हम करते हैं किचन के ऊपर और बाथरूम में। They are cheaper than storage type, ये सस्ते भी होते हैं हमारे स्टोरेज टाइप Water Heater से, बट इसकी जो रनिंग कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होती है। इंस्टेंट Water Heater होते हैं उनका लोड 3 से 6 किलोवाट होता है, जबकि जो हमारा स्टोरेज टाइप Water Heater होता है उसका लोड 1.5 टू 3 किलोवाट्स होता है। ठीक है, ओवरऑल डायमेंशन काफ़ी डायमेंशन में भी छोटा होता है ये, 40 सेंटीमीटर इंटू 30 सेंटीमीटर। और थर्मल जो कंट्रोलर होता है वो थर्मोस्टेट से होता है। इसके अंदर भी instant water heater must be switch off immediately after use. जैसे ही पानी गर्म हो जाता है तो उसको हम स्विच ऑफ कर देते हैं और जो कि इंडिकेटर के अलोंग चलता रहता है। ठीक है, इसकी हाइट जनरली हमारी 1.5 मीटर हम इसकी रखते हैं फ्लोर लेवल से, ताकि जो भी इस पे अप्लाई हो, अप्लाई करने के लिए जिसको ज़रूरत हो वो इजीली इसको ऑपरेट कर सके। ठीक है, तो ये था Geyser. अब आता है domestic water hot water supply system. Domestic hot water supply system कहाँ पे यूज़ होता है? ये ठंडे एरियो में यूज़ होता है जनरली, जैसे बर्फ़ जहाँ पे गिरती है या फिर पहाड़ी एरिया है तो वहाँ पे ठंड ज़्यादा होती है, तो उस पॉइंट पे वाटर की जो Heating System है तो वो ये होता है। तो इसमें काफ़ी अच्छा काम होता है ये, क्योंकि उस टाइम पे ठंडा पानी तो बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर पाते और पानी जम भी जाता है, तो वो पानी यूज़ करने के लायक बिल्कुल नहीं होता है। तब हम इस पानी को यूज़ करते हैं, हो-, domestic hot water supply system का हम कंस्ट्रक्शन करते हैं, जिससे कि पानी तो गर्म वहाँ पे आता ही और साथ ही साथ ये उस रूम को, उस बिल्डिंग को भी गर्म करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, जैसे ये कंफर्टेबली वहाँ पे जो रेजिडेंशियल एरिया है उसमें जो लोग रहते हैं, जो पीपल वहाँ पे रहते हैं, वो भी वहाँ पे आराम से रह सके। ठीक है, दोनों काम ये करते हैं। ठीक है, तो ये जो कंज्यूमर है उसको गर्म पानी तो प्रोवाइड करता है, गर्म और ठंडा पानी दोनों प्रोवाइड करता है, साथ ही साथ बिल्डिंग को ये गर्म रखता है, सेफ रखता है। ठीक है, और इसका जो मेन फ़ायदा होता है वो पानी और बिजली को बचाता है। ठीक है, Domestic water supply system with gravity tank. Gravity tank के साथ डोमेस्टिक वाटर सप्लाई सिस्टम क्या होता है? इसमें एक टैंक होता है जो कि कम से कम 10 मीटर हाइट पे होता है टू द हाईएस्ट आउटलेट और कंज्यूमर। कंज्यूमर से कम से कम 10 मीटर की हाइट पे ये होता है। वॉल्यूम टैंक का काफ़ी ज़्यादा होता है क्योंकि इसमें काफ़ी टाइम के लिए पानी को स्टोर किया जाता है। ठीक है, ड्रॉबैक इसका इसका नुकसान क्या होता है, क्योंकि ये टॉप फ्लोर पे जो हमारा टैंक होता है वो कंस्ट्रक्ट होता है और ठंडे एरिया में ये जम सकता है, टैंक हमारा जो पानी है वो जम सकता है। ठीक है, तो इसका ये ड्रॉबैक भी है। और जो टैंक है वो काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में पानी को स्टोर करता है और इसलिए उसका जो वॉल्यूम है वो भी काफ़ी हैवी होता है, जो कि कंस्ट्रक्शन के टाइप डिफ़िकल्टी प्रोवाइड कर सकता है। तो ये था इसका ड्रॉबैक। अब इस फिगर के थ्रू हम समझने की कोशिश करते हैं तो इसमें वर्किंग क्या होती है। ठीक है, ये था ग्रेविटी टैंक, इसमें पानी को स्टोर किया जाता है। ये है हमारा मेन वाटर सप्लाई सिस्टम। यहाँ से पानी पंप के थ्रू टैंक में जाता है और कुछ पानी इधर हमारा जो हॉट वाटर स्टोरेज टैंक है इसमें जाता है। ठीक है, तो यहाँ से पानी फिर गर्म होके सप्लाई किया जाता है और यहाँ से पानी ठंडा वो सप्लाई किया जाता है। तो दोनों तरफ पानी ठंडा और एक तरफ पानी गर्म, ये हर एक रूम में इसको सप्लाई किया जाता है। तो ये था हमारा domestic water supply system with gravity tank. Okay, अब आप देख सकते हैं ये है हमारा Central Heating. Central Heating का काम क्या होता है, ये पूरी बिल्डिंग में एक हमारा जो बिल्ड ये रूम होगा उसमें सारा प्रोसेस किया जाता है और वहाँ से गर्म पानी को पूरी बिल्डिंग में सप्लाई किया जाता है। ठीक है, जैसे होटल्स हैं या फिर हॉस्पिटल है तो वहाँ पे Central Heating का एक अलग से रूम होता है, वहाँ पे पानी को अच्छे से गर्म किया जाता है या फिर पानी को ठंडा किया जाता है। यानी कि अगर कोई एरिया जैसे डेजर्ट एरिया है तो वहाँ पे गर्मी काफ़ी होती है तो वहाँ पे पानी को ठंडा भी किया जाता है। और जैसे बर्फीला एरिया है जहाँ पे आइस ज़्यादा गिरती है तो वहाँ पे जो पानी है उसको गर्म करना पड़ता है। तो दोनों पर्पज़ के लिए इसका यूज़ किया जाता है। Central Heating इसको बोलते हैं। इसमें कंपोनेंट क्या-क्या होते हैं, बॉयलर होता है जो कि पानी गर्म करता है, फिर प्रोग्रामर होता है। प्रोग्रामर का काम क्या होता है, ये उसको कंट्रोल करता है कि पानी कितना गर्म चाहिए और डिज़ायर्ड अमाउंट में अगर पानी गर्म हो जाता है तो उसको फिर पावर को कट ऑफ कर देता है। ठीक है, और पावर जब कट ऑफ होती है वहाँ पावर को बंद कर देता है। फिर पानी अगर ठंडा हो जाता है तो फिर से पावर को ये ऑन भी कर सकता है, ये प्रोग्राम होता है। ठीक है, फिर आता है रूम थर्मोस्टेट जो कि टेम्परेचर को कंट्रोल करता है। सिलेंड्रिकल थर्मोस्टेट जो कि सिलेंडर के थर्मोस्टेट होता है, उसमें पानी होता है, उसको उसके टेम्परेचर को कंट्रोल करता है। रेडिएटर, ये भी टेम्परेचर कंट्रोलर के काम में आते हैं। हॉट वाटर सिलेंडर diverter valve and pump. ये सभी कंपोनेंट्स हमारे Central Heating System में यूज होते हैं। ये आप फिगर में देख भी सकते हैं, ये बॉयलर है, यहाँ पे ये रेडिएटर है, ये इसके टैंक है वाटर के, और ये बिल्डिंग में यूज है। Domestic hot water storage system ये है, इसमें पानी को स्टोर किया जाता है, और ये है हमारे मेन सर्विस लाइन जहाँ से पानी सप्लाई किया जाता है घरों में। ठीक है, अब देखिए, the boiler has two separate function. Boiler के अलग-अलग दो फंक्शन होते हैं, to hot heat hot water and to heat the house. ये पानी को भी गर्म करता है और गर्म पानी से घर को भी गर्म रखता है। ठीक है, the program programmer contains a clock, इसमें एक घड़ी होती है, two time switches, time switches होते हैं which turn the hot water and central heating system on and off. ये जो होते हैं प्रोग्रामर, इसमें घड़ी के अनुसार टाइम को सेट किया जाता है ताकि हमें जिस टाइम पे पानी की गर्मी, पा-, गर्म पानी की ज़रूरत हो उस टाइम पे ये ऑन हो जाए और कुछ टाइम बाद ये ऑफ हो जाए। ठीक है, तो ये था प्रोग्रामर का काम। फिर, फिर क्या था, थर्मोस्टेट जो होता है वो बॉयलर के ऑन एंड ऑफ करने का काम करता है। If both the ceiling calling for heat, अगर वहाँ पे जो गर्म पानी की ज़रूरत होती है तो ये उसको अच्छे से एडजस्ट करके पानी को गर्म करते हैं और पानी को सप्लाई करते हैं। तो ये सारा काम होता है प्रोग्रामर, थर्मोस्टेट और रेडिएटर का। ठीक है, पाइप के जो बने होते हैं वो होते हैं कॉपर के और प्लास्टिक के, वहाँ पे पाइप का हम यूज़ करते हैं। और जनरली डायमीटर होते हैं eight M M to thirty five M M इसका डायमीटर पाइप का होता है। पर डोमेस्टिक में इसका अलग-अलग हो सकता है, जैसे twenty eight, twenty two and fifteen M M का डायमीटर का पाइप हम उसमें यूज़ करते हैं। ठीक है, अब आता है conventional heating home heating system. ये बिल्कुल सेम है कन्वेंशनल, पुराने टाइम पे भी कुछ ऐसा ही यूज़ किया जाता था, जिसमें एक जो बड़ा हमारा कोल्ड वाटर स्टोरेज टैंक होता था वहाँ से पानी को लिया जाता था और सिलेंड्रिकल जो हॉट वाटर स्टोरेज होता है उसमें इसको स्टोर किया जाता था और पूरी बिल्डिंग में गर्म करने का काम करता था और उसी से ही पानी हम आगे सप्लाई किया जाता था। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम है। ये देखिए मेन सर्विस जो हमारी पाइप है वहाँ से पानी इन दोनों टैंक में जाता है, यहाँ से इस टैंक में और यहाँ से इस टैंक में। फिर इस पानी को हॉट वाटर जो बॉयलर है बॉयलर के थ्रू गर्म किया जाता है और पंप है, ये पंप इसको आगे पुश करता है पानी को। Domestic hot water storage tank है, यहाँ से इसको स्टोर किया जाता है और जब भी पानी की ज़रूरत होती है तो इसको सप्लाई किया जाता है आगे।
ठीक है, तो ये था कन्वेंशनल होम Heating System. उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा ये। अगर नहीं आया तो एक बार मुझे कमेंट करके बताना, मैं दोबारा से इसको अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा, बट मेरे अकॉर्डिंग अभी तक आपको ये समझ में आ जाएगा। बिल्कुल इजी डायग्राम है, दोबारा से एक बार रिपीट कर देता हूँ मैं। मेन पाइप से पानी हमारा जाता है टैंक में। दो टाइप के टैंक होते हैं। ये दो टाइप के टैंक भी क्यों होते हैं? क्योंकि एक जो होता है हॉट वाटर के लिए और एक कोल्ड वाटर के लिए। इससे पानी हमारा जो हॉट वाटर टैंक है वहाँ पे आता है और जो बॉयलर है वहाँ से पानी गर्म होता है। ये फिर एक्सचेंज होते हैं, जहाँ पे हॉट वाटर और कोल्ड वाटर दोनों की ज़रूरत होती है, उसको ये अच्छे से मैनेज करते हैं यहाँ पे। और रेडिएटर है, ये इसको जहाँ पे टेम्परेचर है उसको अच्छे से कंट्रोल करता है। ठीक है, अगर टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है पानी का तो ये पावर को ऑफ भी कर देता है, और जब पानी की टेम्परेचर कम होता है तो ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है। तो ये काम इसके होते हैं रेडिएटर के। ठीक है, ये थे इसके कन्वेंशनल होम Heating System के कंपोनेंट्स एंड वर्किंग। अब आता है solar water heater. Solar water heater आप सभी ने इसको देखा भी होगा। क्यों इसको यूज़ करते हैं? क्योंकि काफ़ी यूज़फुल होता है और काफ़ी एफिशिएंट इसकी वर्किंग होती है। सन जो होता है पावर हाउस ऑफ यूनिवर्स इसको बोला जाता है, क्योंकि पूरे यूनिवर्स में इसी से ही पावर जाती है और काफ़ी एनर्जाइज ये सोर्स है एनर्जी का। Initial and ultimate source of global energy ये होता है। ठीक है, इसकी एनर्जी को हम अच्छे से यूज कर सकते हैं। ब्लैक कलर जो होता है वो एब्जॉर्ब करता है energy on it as compare to other colour. ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी को ये एब्जॉर्ब करता है ब्लैक कलर किसी और कलर के कंपैरिजन में। ठीक है, यही इसका बेसिक प्रिंसिपल भी है। Solar water heater का बेसिक प्रिंसिपल भी यही है। ठीक है, black coated absorber panel in solar heater absorb the energy of sun ray. Sun rays की एनर्जी को एब्जॉर्ब करती है। आप इस फिगर में इसको अच्छे से समझ जाएँगे। ये देखिए, ये है solar water heater. ठीक है, solar water heater, और ये देखिए इसकी वर्किंग, ये है इसकी वर्किंग। पंप के थ्रू कोल्ड वाटर इन पाइप्स में जाता है। ये पाइप्स, इनका काम क्या होता है, ये सन रेज की जो हीट है इसको एब्जॉर्ब करती है और उसके अंदर जो पानी होता है उसको ये गर्म कर देती है, उसको बॉईल करती है। ठीक है, वो पानी जो गर्म होता है उसको फिर ये transfer करती है और इसको स्टोर किया जाता है इन स्टोरेज टैंक में। ठीक है, तो ये था इसकी वर्किंग। अब देखिए कोल्ड वाटर स्टोरेज टैंक, एक इसमें कोल्ड वाटर स्टोरेज टैंक होता है जहाँ से पानी को कोल्ड को कोल्ड वाटर को स्टोर किया जाता है। वहाँ से पानी हमारे इन पाइप्स में आता है, ठीक है, इनको ट्यूबिंग बोलते हैं और इस ट्यूबिंग से पानी गर्म किया जाता है, ठीक है। इस सारे अरेंजमेंट को बोलते हैं कलेक्टर बॉक्स, जहाँ पे पाइप इंसर्ट होती हैं, ठीक है। कलेक्टर बॉक्स क्या होता है, जो कि हार्ट होता है सोलर सिस्टम का, ठीक है। कलेक्ट ये क्या करता है, sun energy to heat water, water को गर्म करने की जो लिए जो पानी की वो सॉरी जो एनर्जी की ज़रूरत होती है उसको ये कलेक्ट करता है और पानी को गर्म करता है, ठीक है। Tubing and collector plates must be of same metal, जो ट्यूबिंग है और कलेक्टर प्लेट है ये सेम मेटल की होनी चाहिए, ठीक है। और ब्लैक पेंटेड होनी चाहिए ताकि जितनी ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी ये एब्जॉर्ब कर सके। Box should be well insulated, अच्छे से इंसुलेटेड होना चाहिए जो बॉक्स है हमारा, ठीक है। उसमें पानी आएगा और वो पानी गर्म होता रहता है। All piping should be insulated, हर एक पाइप है वो इंसुलेट होनी चाहिए। हॉट वाटर स्टोरेज, पानी जब गर्म होता है फिर इसको स्टोरेज टैंक है जो हॉट वाटर उसमें स्टोर किया जाता है। Distribution and system pipeline, distribution system pipeline, ये इसमें पाइप्स होती हैं, ये कॉपर या फिर जीआई की बनी होती हैं। फिर कंट्रोल्स, इसमें काफ़ी से जो पानी के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए air relief valve, thermostat strainer, non return valve, level controller, temperature controller, इन सभी डिवाइस का हम यूज़ करते हैं ताकि इसकी वर्किंग एफिशिएंट हो सके। अब इस फिगर में आप इसको अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए। ये देखिए, ये है हमारी ट्यूब, इसमें पानी गर्म होता है, ठीक है। फर्स्ट जो हमारा कोल्ड वाटर टैंक है, यहाँ से पानी को सप्लाई किया जाता है इस पाइप के थ्रू और ट्यूबिंग में। ट्यूबिंग सन रेज को, सन रेज की एनर्जी को, हीट एनर्जी को कन्वर्ट इसमें पानी को गर्म करने में करता है। और ये ट्यूब्स होती हैं, ये जो ट्यूब्स हैं ये पानी को गर्म करती हैं। पानी को गर्म करके ये स्टोरेज टैंक, ये हमारा जो स्टोरेज टैंक है इसमें फिल कर देती है, इसमें पानी स्टोर रहता है। अब स्टोर वाटर को हम जहाँ पे यूज़ कर सकते हैं वहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो कंपोनेंट्स हैं जैसे ट्यूब होल्डर, ये ट्यूब को होल्ड करने के लिए है, सोलर सिस्टम स्टैंड है, वाल्व है, ये इसको कंट्रोल करने के लिए है, हॉट वाटर पाइप है, ये हॉट वाटर की पाइप है जहाँ पे इसको हम सप्लाई कर सकते हैं। फिर ये एयर पाइप है जो कि एयर, एयर रिलीफ पाइप होती है, बाल वाल्व है, ठीक है, जो ओपन और क्लोज करने का इसका काम करती है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। ये था हमारा solar water heater system, ठीक है, solar water heater system. उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो अच्छी लगेगी, आपको समझ में आएगी, और अगर आपको इसमें कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you for watching, have a good day.